Let's go guys, I am all ready. यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लगा लिया एक मस्त वाला रुमाल और भाई साहब हम एकदम रेडी हो चुके हैं चोरी करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, मैं आज जा रहा हूँ लॉस सैंटोस में पॉकेट मारने, क्योंकि भाई साहब बहुत दिन हो गए कुछ चोरी वोरी नहीं कर रहे और लेस्टर ने भी कुछ अपने को काम वाम नहीं दिया। तो चलो भाई साहब कुछ अपन जेब कतरी करके आते, कुछ तो पैसे कमाएंगे। Let's go. लेकिन एक मिनट यार, लगता है कोई घर के बाहर आया है। चलो तो देखिए कौन है। और चौप थोड़ा घर का ध्यान रखना जब तक मैं चोरी वोरी करके आता हूँ तो। और भाई साहब ये क्या, अबे यार ये तो पुलिस वाला है, इसकी ऐसी की तैसी, इसको कैसे पता चला मैं चोरी कर रहा हूँ? मैं तो यार चोरी करने गया भी नहीं, उससे पहले ही पुलिस मेरे घर के बाहर। अरे भाई साहब सबसे पहले मास्क निकालने दो यार चोरों वाला। ओके गाइस, यहाँ पे मैंने रुमाल निकाल लिया है, लेकिन ये पुलिस वाला यहाँ पे कर क्या रहा है? रुको तो जरा पूछे। अरे पुलिस वाले भाई साहब क्या हो गया यार, सुबह सुबह मेरे घर पे यहाँ पे कोई चोरी वोरी हुई है क्या? अरे नहीं नहीं कलुआ, यहाँ पे कोई चोरी वोरी नहीं हुई। हमारे जेल के अंदर चार मुजरिम कैद है, उन्होंने बोला है कि उनका कोई दोस्त यहाँ पे रहता है फ्रैंकलिन, तो मैं उसी से मिलने आया हूँ। तुम जानते हो क्या फ्रैंकलिन को? अरे हाँ हाँ पुलिस वाले भाई साहब, मैं ही तो फ्रैंकलिन हूँ, लेकिन मेरे कौन से दोस्त है यार जो जेल में बंद है? भाई साहब कौन है वो? अरे फ्रैंकलिन तुम खुद चल के क्यों नहीं देख लेते? वो लोग सिर्फ एक ही रट लगाए कि फ्रैंकलिन को बुलाओ, वही हमारी मदद करेगा, वो मुजरिम बड़े खतरनाक है, जल्दी चलो पुलिस स्टेशन मेरे साथ। अच्छा हाँ हाँ भाई साहब पुलिस वाले मैं आपके साथ चल रहा हूँ यार, पुलिस स्टेशन जल्दी लेके चलो। पता नहीं यार गाइस कौन से यार चार दोस्त मेरे हैं जो भाई साहब जेल में बंद है और वो मुजरिम है ऊपर से, पता नहीं क्या कांड कर दिया यार मेरे दोस्तों ने। उनकी वजह से यार अब मेरे को पुलिस की कार में बैठ के यार पुलिस स्टेशन जाना पड़ रहा है। चलो यार अब वहीं पे जाके पता चलेगा अपने को क्या मसला है, क्या दिक्कत हुई है। चलो भाई साहब फटाफट जाके देखते हैं पुलिस स्टेशन पे। ओके सो गाइस यहाँ पे हम लोग पुलिस स्टेशन पहुंचने वाले हैं। ये पुलिस वाले भाई साहब तो काफी ज्यादा मस्त ड्राइविंग करते हैं। यहाँ पे पुलिस स्टेशन अपने को लेके आ गए। और यार पुलिस स्टेशन मेरे को आना तो नहीं था यार, क्योंकि मैं खुद चोरी करने जाने वाला था और भाई साहब ये मेरे को पुलिस स्टेशन लेके आया। चलो कोई बात नहीं, अब जो भी हो देखते हैं यार कौन से दोस्त हमारे यार जेल में बंद है, उनकी मदद भी तो करनी पड़ेगी। पता नहीं यार कैसे कैसे कांड करते रहते हैं लोग। और यहाँ पे मेरे को कुछ तो दिख रहे, अरे ये क्या गाइस, यहाँ पे ये तो भाई साहब वैनम है, थॉर है और जिम्मी, अरे माइकल का बेटा भी है, और यहाँ पे किड फ्लैश है। अब यार ये क्या, ये चारों को पुलिस वाले ने बंदी क्यों बनाया है? भाई साहब क्या कर दिया ये चारों ने?
अरे फ्रैंकलिन अंकल बचा लो यार, ये पुलिस वाले मेरे माइकल पापा को बता देंगे कि मैंने जुर्म किया है, प्लीज बचा लो मुझे, यहाँ से निकालो।
हाँ भाई जिम्मी मैं तेरे को बचा लूंगा यार, थोड़ा शांत रह ले। और वैनम और थॉर भी, अरे भाई साहब तुम लोग ने क्या कर दिया यहाँ पे? ओए तोड़ दूंगा, ओए फोड़ दूंगा, और ये पुलिस वाले को पता नहीं है क्या, और मैं देवता हूँ देवता, आई मेरी शक्तियां नहीं है इसलिए मेरे को मुजरिम बना के रखा है यहाँ पे, वरना अभी इनको तोड़ फोड़ देता। और यार बस बच्चे के लिए चॉकलेट और उसके लिए गेम तो चुराने गया था मॉल में, कौन सा बड़ा कांड कर दिया हमने।
और बल्ले बल्ले कर दूंगा इनकी ऐसी की तैसी। अबे थॉर तूने क्या बोला? भाई साहब तुम लोग चोरी करने गए थे वो भी मॉल में। अबे तुम लोग को पता नहीं है क्या मॉल में कितना ज्यादा सीसीटीवी कैमरा होता है, कितनी ज्यादा सिक्योरिटी होती है, तो तुम लोग पकड़े तो जाओगे ना। अभी चुप रहो यार, मेरे को पुलिस वाले से बात करने दो। अच्छा तो तुम हो फ्रैंकलिन, ये जो तुम्हारे सामने चार मुजरिम है, बड़े खतरनाक मुजरिम है, खतरनाक। ये लोग मॉल में घुस के बच्चों की चॉकलेट, बच्चों के गेम्स चुरा रहे थे, बड़ा संगीन जुर्म किया है, इनको तो छोड़ूंगा नहीं, जेल में चक्की के आटा पिसवाऊंगा इनसे मैं। अरे नहीं नहीं पुलिस वाले भाई साहब यार ऐसा मत करो यार, ये चार तो बेचारे यार बहुत ही ज्यादा मासूम है, ये लोग यार थोड़ा सा गलती से कर दिए, किसी की बातों में बहक गए होंगे। प्लीज यार पुलिस वाले भाई साहब छोड़ दो, इनको बेल दे दो यार। बताओ मुझे क्या करना होगा बेल के लिए, कहाँ पे साइन करना होगा? अरे नहीं नहीं कलवे, इनको बेल वेल नहीं मिलेगी, इनको तो डंडे मिलेंगे, डंडे, वो भी बहुत मोटे वाले डंडे पड़ेंगे। ऐसा जो काम किया है इन्होंने, इनको बेल तो कभी नहीं मिलेगी। अरे यार पुलिस वाले भाई साहब ऐसा मत बोलो यार, कोई तो तरीका होगा यार इनको यहाँ से निकालने के लिए, प्लीज यार वो तरीका मेरे को बता दो। अरे बॉस मेरी बात सुनो ना, अरे इनको बेल तो हम नहीं दे सकते, लेकिन मेरे पास एक आइडिया है। ये जो फ्रैंकलिन कलुआ है इसके बारे में मैंने बहुत सुना है, ये बहुत सारे गैंगस्टर को जानता है और बड़े बड़े जुर्म कर चुका है, मैं इसको अच्छे से जानता हूँ, लेकिन कभी पकड़ाया नहीं है। और सर आपको तो पता ही है हम कब से जोसेफ मुजरिम को ढूंढ रहे हैं, वो हमारे हाथ ही नहीं आता। तो क्या बोलते हो सर, ये फ्रैंकलिन से हम काम करवा लेते, उस मुजरिम जोसेफ को पकड़वा देते और इन चारों को छोड़ देते। वैसे भी ये लोग तो यार छोटी मोटी चोरी कर रहे थे। वो जो जोसेफ मुजरिम है बहुत खतरनाक मुजरिम है सर, आपको पता ही है कितना बड़ा डॉन है, उसे हमें पकड़ना ही होगा। ये फ्रैंकलिन हमारी मदद कर देगा। अरे हाँ हाँ ब्रावो, तुम सही बोल रहे हो, ये फ्रैंकलिन हमारे काम आ सकता है डॉन जोसेफ को पकड़वाने में। इन चारों को छोड़ देंगे अगर ये डॉन जोसेफ को पकड़वा देगा तो। एक काम करो, फ्रैंकलिन से बात करके देखो वो हमारी मदद करेगा क्या, जाओ बात करो। जी सर अभी बात करता हूँ। अरे फ्रैंकलिन मेरी बात सुनो, हमारे जो सर है वो इन चारों को छोड़ने के लिए राजी हो गए, बेल देने के लिए राजी हो गए, लेकिन तुम्हें हमारा एक काम करना होगा। अरे हाँ हाँ सर आप बोलो ना, आप जो काम बोलोगे वो मैं काम कर दूंगा, बस मेरे चारों दोस्तों को छोड़ दो यार, बड़े मासूम से हैं। हाँ तो फ्रैंकलिन मेरी बात सुनो, हम जो पुलिस वाले हैं, हम कब से पिछले तीन साल से एक मुजरिम को ढूंढ रहे हैं, डॉन जोसेफ नाम है उसका, बड़ा खतरनाक मुजरिम है, पुलिस के चंगुल से हर बार बच जाता है। लेकिन तुम एक गैंग वाले हो, तुम्हें तो पता ही है, अगर तुम हमारी मदद करोगे उस डॉन जोसेफ को पकड़वाने में तो हम तुम्हारे इन चार दोस्तों को छोड़ देंगे, लेकिन अगर तुम नहीं पकड़वा पाए तो ये तुम्हारे चार दोस्तों जेल तो जरूरी जाएंगे। अरे नहीं नहीं सर यार ऐसा मत करो, मैं आपका जो भी मुजरिम है डॉन जोसेफ उसको पकड़वाने में आपकी पूरी मदद करूंगा, बताओ मुझे क्या करना है। अरे तो फ्रैंकलिन मेरी बात सुनो, वो डॉन जोसेफ ऐसे बाहर नहीं आता, एक काम करो तुम उसके पास जाओ और उसको बोलो तुम्हें डील करनी है बंदूक और ड्रग्स की डील। अगर तुम ऐसा बोलोगे तो वो बाहर आएगा डील करने के लिए, तो तुम उसे डील करने के लिए हमारे बताए हुए जगह पर ले आओ और फिर पुलिस अपना काम संभाल लेगी। तुम जैसे ही उसे लाओगे हमारे जगह पे हम उसे दबोच लेंगे और फिर डॉन जोसेफ हमारे कब्जे में होगा। तो ये रहा प्लान, जाओ उससे डील करो।
अच्छा अच्छा ठीक है सर, मैं डॉन जोसेफ से डील करूंगा, आप उसका लोकेशन और बाकी की जो प्लान की डिटेल्स है मुझे फटाफट फॉरवर्ड कर दो, मैं सब कुछ कर लूंगा। तो चलो गाइज मुझे ये करना ही होगा भाई साहब, डॉन जोसेफ को पकड़ना होगा। लेकिन यार वो डॉन जोसेफ तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि मैंने उसके बारे में थोड़ा बहुत सुना है कि वो बहुत बड़े बड़े ड्रग स्मगलिंग करता है और बहुत बड़े बड़े गैर कानूनी काम करता है। वो पूरा का पूरा यार एम्पायर चलाता है लॉस सेंटोस के बाहर। हाँ गाइस लॉस सेंटोस में नहीं चलाता पर लॉस सेंटोस के बाहर चलाता है। तो हमें यार उससे डील करनी होगी, लेकिन यार वो डील करने के लिए राजी कैसे होगा मुझ जैसे छोटे बंदे के लिए। एक काम करता हूँ यार, ट्रेवर को लेके जाता हूँ, उसके पास थोड़े बहुत कॉन्टैक्ट है, ट्रेवर इसमें मेरी मदद जरूर कर पाएगा। और ट्रेवर के साथ जाऊंगा तो थोड़ा वट भी पड़ेगा और भाई साहब वो मेरे ख्याल से डील करने के लिए भी रेडी हो जाएगा। और भाई साहब हमें उस डॉन से डील करनी है तो भाई साहब हमें उससे कुछ खरीदना भी होगा ना, बंदूकें बंदूकें, पैसे तो चाहिए यार, तो वो तो ट्रेवर हमें ला के दे देगा और ट्रेवर के साथ डील करना आसान भी होगा। चलो यार फटाफट कैब मंगाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे भाई साहब मैं अपनी गाड़ी लाना भी भूल गया, पुलिस वाले के साथ बैठ के आ गया, तो फटाफट कैब मंगाते हैं दोस्तों। ये लगाया कैब वाले को फोन, जल्दी आ भाई कैब वाले इधर लेने मेरे को। ओके सो गाइस मैंने कॉल तो कर दिया यार, पर कैब अभी तक आई नहीं रही भाई साहब। इतने सारे लॉस सेंटोस में कैब वाले, पर यार आज ही कैब वाला नहीं मिल रहा जब मेरे को जरूरत है। तो यार जल्दी आ जा भाई, कोई कैब वाला कहाँ है? ओके सो गाइस मेरी जो कैब आ गई है वो रही भाई साहब, ये कहाँ पे जाके खड़ी हो गई? अब यार मैंने बुलाया था उसको इधर और ये आई इधर। चल भाई आई तो सही। अब यार फटाफट मेरे को ट्रेवर के घर पे लेके चल ले। काश यार मैं घर से अपनी गाड़ी लेके आता तो भाई साहब कैब में नहीं बैठना पड़ता। ये पुलिस वाला भी जल्दी जल्दी में अपनी गाड़ी में ही बैठा के लेके आ गया मेरे को। अब यार ये टैक्सी से जाना पड़ रहा है मेरे को। अरे भाई रोक क्यों रहा है यार, जल्दी चल ले थोड़ा, मेरे को जल्दी काम है। अरे हाँ हाँ बॉस, मैं आपको लेके जा रहा हूँ यार, आपको बहुत जल्दी पहुंचाऊंगा ड्राइवर के घर पे, फिक्र मत करो, बस हम पहुंच ही जाएंगे, आप बस कस के पकड़े रहो। देखो पुलिस वाले को ओवरटेक मार दिया मैंने तो। अरे हाँ भाई तुम अच्छे टैक्सी ड्राइवर, अब जल्दी चलो। Let's go guys, यहाँ पे हम लोग ड्राइवर के घर पे पहुंच गए फटाफट। Thank you यार भाई साहब हमें जल्द से जल्द पहुंचाने के लिए। और ये रहा ड्राइवर। अबे ये क्या कर रहा है? अबे ये वॉशिंग मशीन ठीक कर रहा है क्या? वो भी इतना पुराना वॉशिंग मशीन भाई साहब पूरा टूटा हुआ है, इसको क्यों ठीक करने की कोशिश कर रहा है ये ड्राइवर का बच्चा? अबे ड्राइवर यार नया वॉशिंग मशीन खरीद लेना ना, इतने पैसे है तेरे पास। अरे बावड़े छोड़ रहे, नया वॉशिंग मशीन क्यों खरीदूंगा, तन्ने पता ना है क्या कितना कंजूस हूं मैं, इसी को और पांच साल चलाऊंगा, पांच साल, समझा के बता के हुआ तन्ने जो यहाँ पे मेरे घर आ गया तो। अरे भाई ट्रेवर यार तुम्हारा मेरे को थोड़ा सा एक मदद चाहिए था यार, तुम डॉन जोसेफ को तो जानते ही होगे, इतने बड़े बड़े काम किए तुमने, तो यार जो डॉन जोसेफ है ना उसके साथ मेरे को एक डील करनी है, बस उसको बाहर निकालना है। अरे बावड़ा छोरे पागल हो गया है क्या तू? डॉन जोसेफ को ऐरे गैरे के साथ काम नहीं करता, वो किसी के साथ डील वील ना कर रहे। अरे तो ट्रेवर इसीलिए तो मैं तुम्हारे पास आया हूँ यार, ताकि तुम मेरी उसके साथ डील करा सको। यार देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, जो मेरे चार दोस्त है ना वो पुलिस के जेल में बंद है और पुलिस वाले चाहते हैं कि मैं डॉन जोसेफ को पकड़वाऊं, तो यार मेरे को डॉन जोसेफ को बाहर निकलवाना ही होगा, तो इसमें मेरी मदद करो यार, उसके साथ एक डील करनी होगी मेरे को। और देखो अगर तुम डॉन जोसेफ को मुझे पकड़वा दोगे ना तो मैं तुम्हें ब्रांड न्यू एकदम मस्त वाला वॉशिंग मशीन लेके आऊंगा, वो भी वारंटी के साथ। क्या बोलते हो? अरे बावड़े छोरे मैं तेरी मदद तो कर दूंगा, लेकिन एसी ना एलजी का लेके आना, ठीक है ना? हाँ हाँ ड्राइवर भाई यार एलजी का ही वॉशिंग मशीन लेके आऊंगा। और कुछ चाहिए तुम्हें? अरे हाँ हाँ बावड़े छोड़ रहे, मेरे को वॉशिंग मशीन के साथ डिटर्जेंट भी चाहिए और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी करना होगा व्यूवर्स को, तभी मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा डॉन जोसेफ को पकड़वाने के लिए, समझा क्या छोड़ रहे? अच्छा अच्छा ठीक है भाई साहब, अभी मैं करवाता हूँ। दोस्तों यार फटाफट वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, फटाफट नीचे लाल वाला सब्सक्राइब का बटन दबाओ, तब ये ड्राइवर हमारी मदद करेगा। तो फटाफट गाइस shivgam gaming के चैनल को सब्सक्राइब करो, नीचे लाल वाला बटन दबाओ और कमेंट में बताओ यार आपके घर पे वॉशिंग मशीन है कि नहीं, फटाफट कमेंट में बताओ। है तो यस लिखो, नहीं है तो नो लिखो, और अगर है तो बताओ यार कौन से कंपनी का है, एलजी का है, गोदरेज का है या फिर कौन से कंपनी का है, फटाफट कमेंट में बताओ। अच्छा तो बावड़े छोरे चल मेरे साथ, मैं तेरे को डॉन जोसेफ के पास लेके चलता हूँ, लेकिन एक बात याद रखना, उसके पास जाने के बाद सिर्फ बातें मैं करूंगा, तू सिर्फ चुपचाप बैठे रहना, ठीक है? हाँ हाँ ड्राइवर भाई साहब मैं एकदम यार चुपचाप बैठे रहूंगा, तुम ही बात करना, बस यार मेरी उसके साथ डील करा दो। अरे छोरे वो इतनी आसानी से डील नहीं करता, उसके लिए हमें पहले एक चीज करनी होगी, उसका भरोसा जीतना होगा ताकि वो मान सके कि हम उसके काबिल है उसके साथ डील करने के लिए, समझा क्या बावड़े छोरे? तो पहले चल उसका भरोसा जीतते हैं। ओके सो गाइस हम लोग डॉन जोसेफ के मेंशन पे पहुंचने वाले और दोस्तों बीच में हम लोग गैराज से यार ड्राइवर की ये दूसरी कार ले लेता कि यार वट पड़े। और भाई साहब ड्राइवर ने मेरे को बताया कि जो डॉन जोसेफ है ना उसका एक राइट हैंड आदमी जो कि शेट्टी है, तो हम लोग पहले शेट्टी से मिलेंगे क्योंकि डॉन जोसेफ से हम लोग डायरेक्ट नहीं मिल सकते। जो मेन बंदा है वो शेट्टी जो हमारी मुलाकात करा सकता है डॉन जोसेफ से। और देख सकते हो भाई साहब इसका मेंशन कितना ज्यादा बड़ा है और यहाँ पे सिक्योरिटी कितनी ज्यादा तगड़ी है, यहाँ पे कितने बड़े बड़े बंदूक लेके यार कितने खतरनाक वाले गुंडे खड़े हैं। चलो कोई बात नहीं, ड्राइवर तो इनको जानता है, ड्राइवर बोला था कि यार ये एक दो बार आया है तो यार वो शेट्टी से अपनी बात करा देगा। और गाइस यहाँ पे ये तो देखो डॉन जोसेफ की कितनी मस्त कार कलेक्शन है। चल भाई यार ड्राइवर फटाफट कार को पार्क कर दे, आराम से पार्क करना यार, कहीं पे कुछ उल्टा सीधा ना हो जाए भाई साहब, वरना अपने लेने के देने पड़ जाएंगे। अरे बावड़े छोरा तू डर मत, चल मेरा पीछे पीछे आ। ये रहा शेट्टी, उस शेट्टी से अपने को बात करनी है। ये शेट्टी ना थोड़ा दिमाग वाला आदमी है, तो फ्रैंकलिन ज्यादा चपड़ चपड़ मत करना। ये शेट्टी के साथ दो बंदे जरूर घूमते हैं इनके सिक्योरिटी वाले। और हाँ शेट्टी देखने में आम बंदा है लेकिन गैर कानूनी काम बहुत ज्यादा करता है, पता नहीं कितने मर्डर किए और कितनों को लूटा है उसने। आजा शेट्टी से बात करता है। अरे शेट्टी ये देख कौन आया, तेरा जिगरी यार ट्रेवर। अरे कौन जिगरी? अबे ट्रेवर तू कब से जिगरी होने लगा बे? अबे तू तो गांव का देसी है, बोल क्या हो गया, यहाँ पे क्यों आना हुआ तेरा? अरे शेट्टी भाई ये जो मेरे साथ बावड़ा छोरा आया है ना फ्रैंकलिन, इसको डॉन जोसेफ के साथ डील करनी है। अबे ट्रेवर सटिया गया है क्या, तुझे नहीं पता क्या डॉन जोसेफ ऐसे ही डील नहीं करता किसी भी अरे गहरे से और अनजान लोगों से तो बिल्कुल नहीं। हमें पहले ट्रस्ट करवाना होता है, हम ऐसे ही किसी पे भरोसा नहीं कर लेते। डॉन जोसेफ तो बिल्कुल नहीं करेगा। चले जा ट्रेवर इसको यहाँ से लेके। अरे शेट्टी भाई इस बावड़े छोरे की मदद कर दो यार, इसके पास एक पार्टी है जो बहुत सारी बंदूकें खरीदनी चाहती है और साथ ही साथ आरपीजी बंदूकें भी। वो डॉन जोसेफ को अच्छा खासा पैसे देगी, लेकिन वो पार्टी है फ्रैंकलिन के पास ही है। तो यार फ्रैंकलिन की डील करानी पड़ेगी डॉन जोसेफ के साथ। अरे पर ड्राइवर तुझे तो पता ही है डॉन जोसेफ ऐसे किसी पे भरोसा नहीं करेगा और इस कलुए पे तो बिल्कुल नहीं। अरे यार बावड़े छोड़ रहे, ये शेट्टी तो तेरे साथ काम करने के लिए मान ही नहीं रहा, बहुत ही ज्यादा अड़ियल है, बोल रहा है विश्वास नहीं करता नए लोगों पे। पर ट्रेवर भाई यार हमें तो ये डील कैसे भी करवानी होगी यार, उसको प्लीज बोल कि मेरे पास एक ऐसी पार्टी है जो कम से कम पचास से साठ करोड़ का माल खरीदेगी डॉन जोसेफ से, तो शायद वो बात मान जाए। और उसको बोल उसका विश्वास जीतने के लिए, उसका ट्रस्ट जीतने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ शेट्टी के लिए। अच्छा अच्छा ठीक है बावड़े छोड़ो, रुक मैं एक और बार कोशिश करके देखता हूँ। वैसे शेट्टी बहुत खराब है लेकिन कोई बात नहीं, मैं कोशिश करता हूँ तेरे लिए। अरे शेट्टी भाई सुनो, ये जो फ्रैंकलिन है ना ये बोल रहा है इसके पास जो पार्टी है वो कम से कम पचास से साठ करोड़ का माल खरीदेगी आपसे, मतलब डॉन जोसेफ से। तो यार अब तो डील करा दो, और ये तुम्हारा विश्वास जीतने के लिए कुछ भी काम कर सकता है। अच्छा ड्राइवर तो इतना बोल ही रहा है और बंदा भी मेरे को ठीक लग रहा है, तो चल मैं इसको एक मौका दे दूंगा, लेकिन विश्वास करने के लिए इसको बोल ये जो ट्रक दिख रही है इसके अंदर बहुत सारा माल पड़ा है बंदूकों से भरा हुआ, इस ट्रक को एक गोडाउन में डिलीवरी करनी है। मैं एड्रेस बताता हूँ, वहां पे डिलीवरी करवा दे इस नए छोकरे से। अगर ये डिलीवरी करवा दिया सही सलामत तो हम इसे डील कराने का मौका दे देंगे डॉन जोसेफ के साथ। अच्छा अच्छा ठीक है यार शेट्टी, मैं इसको बोलता हूँ। अरे फ्रैंकलिन ये जो ट्रक है इसको तेरे को एक गोडाउन में जाके डिलीवर करना है, अगर तू सही सलामत कर देगा तो ये लोग तेरे पे विश्वास कर लेंगे, समझा? अरे हाँ हाँ ट्रेवर तू चिंता मत कर, बस ये ट्रक ही को डिलीवर करना है ना, मैं आसानी से करवा दूंगा। और रही बात इसके अंदर बंदूकें तो थोड़ा खतरा हो सकता है, पर कोई बात नहीं यार, इनका विश्वास जीतने के लिए मैं इस ट्रक को पहुंचा दूंगा। ओके सो गाइस यहाँ पे जितना भी माल रखा था बंदूकें सब का सब इस ट्रक के अंदर डाल दिया है। और इस ट्रक के ऊपर कुछ अलग ही नाम लिखा है, लैब्स एंड रिसर्च, शायद इसलिए लिखा है ताकि भाई सब पुलिस वालों को शक ना हो कि इस ट्रक के अंदर क्या लेके जा रहे हैं। और गाइस यहाँ पे सब माल लोड हो चुका है, अब चलो फटाफट उसके दिए गए डिलीवरी एड्रेस पे लेके जाते हैं इसको। अरे कलवे ट्रक को सही सलामत लेके जाना, इसको कुछ नहीं होना चाहिए वरना डॉन जोसेफ बहुत ज्यादा नाराज होंगे और डील तो क्या तेरे को वहीं पे ठोक देंगे ट्रक को, कुछ भी हुआ तो सही सलामत लेके जाना। हाँ शेट्टी भाई आप डरो मत यार, एकदम सही सलामत लेके जाऊंगा, आपने जो एड्रेस दिया उसी पे एक खरोच भी नहीं आने दूंगा। चलो गाइस फटाफट इस ट्रक को दिए गए एड्रेस पे डिलीवर करके आते हैं ताकि भाई साहब शेट्टी को अपने ऊपर भरोसा हो जाए और भाई साहब डॉन जोसेफ से अपनी डील करा दे। चलो फटाफट जाते हैं। और ये एड्रेस तो भाई साहब बहुत ही ज्यादा दूर है यार, इस ट्रक को तो यार शहर के अंदर डिलीवर करना है यार, लेकिन कोई बात नहीं, काम दिया तो करना ही होगा। और भाई साहब विश्वास जीतना भी तो बहुत बड़ी बात होती है, इतनी आसानी से किसी का विश्वास तो नहीं जीत सकते, इसलिए यार इतना खतरनाक काम दिया है। ओके यहाँ से अभी मेरे को राइट टर्न लेना है। अरे भाई हट जाओ यार, अरे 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 क्या कर रहा है अंकल। ओके गाइस फाइनली मैं शहर के अंदर पहुंचने वाला हूँ, बस थोड़ी सी दूर है शहर। और ये क्या, ये पुलिस वाला हेलीकॉप्टर यहाँ पे क्यों घूम रहे हैं?
और एक मिनट गाइस, मेरे को रोड के आगे कुछ तो दिख रहा है। अरे भाई साहब इतने सारे बैरिकेड टाइप क्यों लग रहे हैं, और यहाँ पे स्पीड ब्रेकर भी लगा दिए। अरे शिट गाइस, यहाँ पे तो ये सारे के सारे पुलिस वाले। अरे यार यहाँ पे तो चेकिंग चल रही है यार। अब मैं इस ट्रक को कैसे लेके जाऊंगा? मेरे ट्रक में तो यार बहुत सारी बंदूकें रखी है, वो भी गैर कानूनी। इतने सारे पुलिस वालों के बीच में से कैसे निकालूंगा? अगर ये ट्रक पकड़ा गया तो भाई साहब शेट्टी मेरे पे विश्वास नहीं करेगा। और यहाँ पे कितने सारे पुलिस वाले, लेकिन अगर मैं पीछे मुड़ के भागा तो ये पुलिस मेरे पीछे पड़ जाएंगे। मेरे को जाना तो पड़ेगा ही। रुको यार गाइस जाता हूँ, बस ये लोग रोके ना, रोके ना, रोके ना। अरे अरे गाड़ी रोक, कहाँ जा रहा है? पहले गाड़ी की चेकिंग करवा। बच के जाना चाहता था क्या कलुए? चल बता गाड़ी के अंदर क्या है, जल्दी उतर वरना यहीं पे गोली से ठोक दूंगा। जल्दी उतर गाड़ी से। अरे पुलिस वाले भाई साहब उतर गया यार, बस गोली वोली मत चलाना। अरे सर मैं तो यार गाड़ी में ह्यूमन लैब एंड रिसर्च का इक्विपमेंट लेके जा रहा था, इसके अंदर बहुत सारे ग्लास और दवाइयाँ पड़ी है और कुछ नहीं है सर। लेकिन कलुए गाड़ी की चेकिंग तो करानी पड़ेगी, बिना चेकिंग के तू शहर के अंदर नहीं जा सकता। इसके अंदर कुछ उल्टा सीधा हुआ, बॉम्ब वॉम्ब हुआ तो। आप भी सर यार कैसी बातें कर रहे हैं, इसके अंदर बॉम्ब कहाँ से होगा यार? आप देखो ना यार इसके ऊपर कितने बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है लैब एंड रिसर्च, इसके अंदर यार लैब के इक्विपमेंट है। बात मानो मेरी सर, इसको मेरे को जल्द से जल्द लेके जाना है डॉक्टर शाहरुख के पास। लेकिन कलुए तुझे ऐसे कैसे छोड़ सकता हूँ, तुझे ऐसे नहीं जाने दूंगा। अरे एक मिनट कलुए, अरे ये क्या पीछे फायर ब्रिगेड आ गई, लगता है कहीं पे आग लगी है, फायर ब्रिगेड को जाना होगा। अबे कलुए फटाफट अपनी गाड़ी यहाँ से निकाल, जल्दी हट, फायर ब्रिगेड को जाने दे। हाँ हाँ सर अभी गाड़ी हटाता हूँ फटाफट। गाइस गाड़ी हटाते, यहाँ पे पुलिस वाले ने परमिशन दे दी। अच्छा हुआ यार यहाँ पे फायर ब्रिगेड सही टाइम पे आ गई, फटाफट गाड़ी निकालते। सर जा रहा हूँ, जा रहा हूँ, जल्दी जा रहा हूँ। ओके गाइस यहाँ पे देख सकते हैं चेक पोस्ट से बच गया यार, वो सही टाइम पे फायर ब्रिगेड आ गई तो यार पुलिस वाले ने मेरे को जाने दिया। और लोग गाइस यहाँ पे शहर में अपनी एंट्री हो गई। अब फटाफट जो गोडाउन का एड्रेस दिया है वहां पे जाके इस गाड़ी को पार्क कर देते हैं। Let's go guys. All right guys यहाँ पे हम लोग लोकेशन पे पहुंच चुके हैं और ये जो पेट्रोल पंप के पीछे वाली गली है यहीं पे अपने को इसको पार्क करना है। और ये जो सामने आप देख रहे हैं गोडाउन, इसको खोल के यार इसके बंदे ले लेंगे। बस मेरे को ऑर्डर मिला है कि इस येलो वाले जगह पे पार्क कर देना है। अरे अरे शिट यार, गाड़ी थोड़ी सी ठुक रही है लेकिन कोई बात नहीं। चलो चलो यहाँ पे पीछे लेते हैं रिवर्स गियर, रिवर्स गियर। और लोग आए यहाँ पे हमने सेफली इस गाड़ी को पुलिस से बचा के ला दिया है। अब यार ये लोग इस गोडाउन के अंदर डाल देंगे जो भी इसके बंदे होंगे। शेट्टी के अपना काम हो गया, अपन ने उसका ट्रस्ट जीत लिया। अब फटाफट जाते हैं शेट्टी के बाद और भाई अपने डील की बात करते हैं। चलो गाइस, चलो भाई हम लोग यहाँ पे डॉन जोसेफ के मेंशन पे आ गए सही सलामत डिलीवरी करके। और यहाँ पे इस बार मैंने कैब नहीं ली भाई सब, दूसरे की गाड़ी चोरी कर ली। बार बार यार कैब से कौन आएगा जाएगा, एक तो पैसे नहीं है और इस गाड़ी को यहाँ पे लगाते। और यहाँ पे ट्रेवर ने ये सब क्या कर दिया, लगता है भाई साहब ट्रेवर यहाँ पे शेट्टी से कुछ ज्यादा ही जमा लिया। देख सकते हैं यहाँ पे पूल वाला गेम भी ला दिए भाई।
अरे यार ट्रेवर क्या बातें कर रहा है तू इससे? अरे बावड़े छोरा फ्रैंकलिन, ये तेरे साथ डील करने के लिए रेडी हो गए। तूने जो डिलीवरी इतने अच्छे से करी, पुलिस से बच के तूने उस ट्रक को लेके गया, उससे ये शेट्टी बहुत ज़्यादा खुश हो गया है। ये डील करने के लिए रेडी है, चल तेरे को बुला रहा है डॉन जोसेफ से मिलने, फटाफट मिल ले उससे। वाह ट्रेवर भाई यार, ये तो बहुत बढ़िया बात है। चलो शेट्टी भाई यार डॉन जोसेफ से मिला मुझे। हाँ हाँ कल मिलाता हूँ, चल मेरे पीछे आ। हाँ भाई शेट्टी यार आ रहे तुम्हारे पीछे आ रहे। और गाइस ये तो देखो यार, ये मेंशन कितना ज़्यादा बड़ा है और यहाँ पे सिक्योरिटी कितनी ज़्यादा टाइट है। डॉन को लेके आ रहे लोग ज़रा भी मजाक नहीं कर रहे भाई साहब, सिक्योरिटी बहुत ही ज़्यादा टाइट रखी है। और देखो वो रहा डॉन जोसेफ बैठा है भाई साहब सफ़ेद कपड़ों में, क्या तगड़ा सूट पहना है। और यहाँ पे इतना सारा पैसा भी है। और ये देखो डॉन जोसेफ का भाई साहब दो बॉडीगार्ड, भाई साहब क्या बॉडी है उनकी। अरे बड़े छोरे ज्यादा मत बोल, कोई सुन मुन लेगा तो यार लेने के देने पड़ जाएंगे। ये डॉन बड़ा खतरनाक आदमी है, थोड़ा शांति रहे इधर, ठीक है? ठीक है ठीक है भाई ट्रेवर। अरे साईं, तो तुम हो फ्रैंकलिन जो मुझसे डील करने के लिए कब से उतावले हो। बोलो फ्रैंकलिन, तुम्हारे पास क्या डील है? डॉन जोसेफ भाई मेरे पास एक बहुत तगड़ी पार्टी है जो कम से कम 50 से 60 करोड़ का माल आपसे खरीदना चाहती है। वो न्यूयॉर्क से आई है, लॉस सेंटोस में बस दो दिन के लिए। तो मैं चाहता हूँ आप उस पार्टी से मिल लो। अच्छा ठीक है साईं, उस पार्टी को मेरे मेंशन पे लेकर आ जाओ, मैं मिल लूंगा। अरे नहीं भाई डॉन यार, वो पार्टी आपके घर पे नहीं आ सकती। अरे साईं ऐसे कैसे नहीं आ सकती, डॉन जोसेफ को कौन मना करेगा? अरे हाँ कलुए, ऐसे कैसे नहीं मिल सकता, वो पार्टी को इधर बुला लो। अरे यार शेट्टी भाई वो पार्टी यहाँ पे नहीं आ सकती। अरे यार गाइस मैं इनको कैसे समझाऊं कि मेरे को डॉन को बाहर लेके जाना है, अगर वो लोग यहाँ पे आएंगे तो यार मेरा काम कैसे होगा। डॉन बाहर जाएगा तभी तो पुलिस वाले उसको पकड़ पाएंगे। हम्म चल फ्रैंकलिन जल्दी दिमाग लगा कुछ तो यार। हाँ एक आइडिया, रुको यार डॉन को वापस मनाने की कोशिश करता हूँ। अरे डॉन भाई। हाँ साई फ्रैंकलिन जरा जल्दी बोलो, मेरे पास वक्त नहीं है, मेरा वक्त बहुत कीमती है, ये डील करनी है कि नहीं? अरे डॉन भाई वो जो पार्टी है वो आपके लिए कार भी लेके आई है गिफ्ट में, तो वो आपको मिल के ही देना चाहती है, इसलिए वो आपके मेंशन पे नहीं आ सकती, हम ही लोग को वहां पे जाना होगा। अच्छा साईं ऐसी बात है क्या, चलो ठीक है मैं ये डील करने के लिए रेडी हूँ, हम पार्टी से मिलने चलेंगे। बताओ कब और कहाँ आना है? जैसा कि मैंने आपको बताया डॉन भाई, वो पार्टी सिर्फ दो दिन के लिए आई है, तो आज का एक दिन तो खत्म हो गया, तो कल आप आना चार बजे ठीक माउंट चिली यार्ड के पीछे वो जो सुनसान रास्ता है ना वहां पे, ठीक है? अच्छा ठीक है साईं, डॉन जोसेफ वहां पे आ जाएगा, तुम पार्टी को लेके वहां पे रेडी रहना, मेरे को वक्त जाया करना बिल्कुल नहीं पसंद, अगर तुम एक सेकंड भी लेट हुए तो मैं चला जाऊंगा वहां से। हाँ ठीक है भाई साहब डॉन यार, मैं वहां पे वक्त से पहले पहुंच जाऊंगा। चलो यार ट्रेवर भाई हमारा काम हो गया। और गाइस यहाँ पे देख सकते हैं डॉन जोसेफ यार हमारे साथ डील करने के लिए रेडी हो गया।
मतलब यार अब पुलिस के चंगुल में ये फंसेगा, क्योंकि हम लोग जो वहाँ पे डील करने जा रहे हैं वहाँ पे तो भाई साहब सब पुलिस वाले खड़े रहेंगे मेरे साथ, तो जैसे डॉन जोसेफ आएगा उसको पकड़ लेंगे। चलो भाई साहब यहाँ पे प्लान तो सही है, अब बस कल फटाफट डॉन जोसेफ का इंतजार रहेगा, जैसे वो पकड़ा जाएगा मेरे दोस्त छूट जाएंगे। चल भाई ड्राइवर यार फटाफट बैठ, यहाँ से निकलते हैं। अरे बावड़े छोरे, हाँ हाँ आ रहा हूँ। अरे यार मेरे को आगे बैठना था, लेकिन चल कोई बात नहीं, अब पीछे ही बैठ जाता हूँ। भाई ड्राइवर यार तू भी कभी कभी बच्चों जैसे हरकतें करता है, आगे बैठना है पीछे बैठना है। अभी चलो यार फटाफट पहले पुलिस वालों को रिपोर्ट कर देता हूँ कि यार डॉन जोसेफ मान गया है, और पुलिस वालों को एड्रेस तो बताता हूँ कि भाई साहब कहाँ पे आना है, तभी तो पुलिस वाले वहाँ पे आ पाएंगे। चलो फटाफट पुलिस स्टेशन। लो गाइस यहाँ पे हम लोग पुलिस स्टेशन पहुंच गए, फटाफट निकलते हैं। अरे पुलिस वाले भाई साहब, अरे सर मेरी बात सुनो। अरे अरे एक मिनट, अरे मेरे फ्रेंड्स कहाँ गए? अरे यार जिम्मी, थॉर, वैनम कहाँ गए सबके सब? अरे सर उनको कहाँ भेज दिया आपने? अरे फ्रैंकलिन तुम टेंशन मत लो, उनको थोड़ी देर के लिए मैंने दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया। बताओ क्या अपडेट है, तुम डॉन जोसेफ से मिल के आए क्या? हाँ हाँ सर मैं उससे मिल के आया और वो मेरे साथ डील करने के लिए रेडी है, मतलब वो बाहर आने के लिए रेडी है। तो मैंने उसको माउंट चिलियाड जो पहाड़ है ना उसके पीछे वाले रास्ते पे बुलाया है, वो एकदम सुनसान रास्ता है, तो वहां पे हम लोग उसको आसानी से दबोच सकते हैं। अरे वाह फ्रैंकलिन तुमने तो बहुत बढ़िया काम किया है। कितने बजे जाना है वहां पे, जल्दी बताओ। सर हमें वहां पे ठीक कल चार बजे जाना है, मैंने डॉन को भी यही टाइम दिया है और वो टाइम का बहुत ही ज्यादा पक्का है, तो एकदम करेक्ट टाइम पे आ जाएगा, तो हमें वहां पे पहले जाना होगा उससे। अच्छा अच्छा ठीक है फ्रैंकलिन, हम कल चार बजे ठीक वहां पे पहुंच जाएंगे, तुम भी रेडी रहना, उस डॉन को छोड़ेंगे नहीं, इस बार तो पकड़ ही लेंगे। हाँ हाँ पुलिस सर इस बार तो पकड़ ही लेंगे। तो चलो गाइस यार अब कल बस चार बजे का वेट है, कल का इंतजार करते हैं और लोकेशन पे चलते हैं।
The next morning.
Okay so guys यहाँ पे हम लोग लोकेशन पे आ चुके हैं और देख सकते हैं चार बजने वाले हैं। यहाँ पे टाइम भी हो चुका है, बस पंद्रह मिनट ही बाकी है। और देख सकते हैं यहाँ पे हमारा सारा का सारा जो प्लान है वो सब कुछ हो चुका है। यहाँ पे यार दो बंदे बुला लिए जो आपको पता है यार यहाँ पे डील करने वाले थे, तो ये दोनों के दोनों पुलिस एजेंट ही है, ये मिसेस ली और ये है भाई साहब जॉन। भाई ये बहुत ही ज़्यादा तगड़ा वाला पुलिस वाला है जो यार बहरूपिया बना है, क्योंकि हमें डील करना है ना, वो डॉन तो यहाँ पे डील करने आया है। सो गाइस यहाँ पे हमने ब्रीफ केस में बहुत सारे पैसे भी लाए नकली वाले। और गाइस मैं आपको एक मजे की बात दिखाता हूँ, आपको यहाँ पे ऐसे कुछ नहीं दिख रहा होगा, जैसा कि आप लोग इस रास्ते से नॉर्मली आओगे तो आपको कुछ भी नहीं दिखेगा। देख सकते हैं पूरा रास्ता खाली लग रहा है, लेकिन गाइस यहाँ पे एक बहुत ही ज्यादा बड़ा वाला सीक्रेट है। देख सकते हैं यहाँ पे पीछे पूरी की पूरी पुलिस की फौज छुपी हुई है। हाँ गाइस ये देख सकते हैं इतने सारे पुलिस वाले बंदूक लेके रेडी है, जैसे डॉन जोसेफ उस रास्ते से आएगा ये सारे के सारे पुलिस वाले हमला बोल देंगे। और गाइस यही नहीं, यहाँ पे देखो कितने सारे पुलिस वाले छुपे और आगे भी बहुत सारे छुपे हुए झाड़ियों के अंदर पीछे और भी मैं दिखाता हूँ, रुको गाइस। ये देख सकते हैं सामने आपको सब कुछ नॉर्मल लग रहा होगा, लेकिन नहीं, यहाँ पे देख सकते हैं इस झाड़ियों में भी एक पुलिस वाला है, क्योंकि अगर डॉन जोसेफ यहाँ पे रुका तो ये उसको पीछे से घेर लेगा। फिर ऊपर से देख सकते हैं वहां पे पुलिस वाले, और फिर देख सकते हैं यहाँ पे भी पुलिस वाले, यहाँ पे भी पुलिस वाले, भाई साहब हर जगह पुलिस वाले, ये पूरा का पूरा इस इलाके को घेर लिया है। मतलब यार अगर डॉन जोसेफ यहाँ पे आया तो भाई साहब जिंदा तो नहीं जाएगा, उसको तो पकड़ ही लेंगे, इतने सारे पुलिस वाले यहाँ पे। अरे बावड़े छोड़ रहे, यहाँ पे तो सचमुच बहुत सारे पुलिस वाले, इन्होंने तो पूरे के पूरे इलाके को ही घेर लिया है। बस अब डॉन का इंतजार है, उम्मीद करते हैं वो डॉन जल्द से जल्दी आ जाए यहाँ पे। हाँ भाई ट्रेवर यार मैं भी वही चाहता हूँ कि डॉन जल्द से आ जाए। अब बस यार वेट करना है, वैसे भी टाइम हो ही गया है, आता ही होगा वो। ओके गाइस यहाँ पे दूर देख सकते हैं, मेरे को लग रहा है डॉन आ रहा है। हाँ गाइस देख सकते हैं सोने की गाड़ी में ये तो डॉन ही है। और भाई साहब दो बड़ी बड़ी गाड़ी भी लेके आया और इसकी सोने की गाड़ी कितनी ज्यादा तगड़ी है। और देख सकते हैं गाइस डॉन यहाँ पे गाड़ी से उतर गया है और हमारी तरफ ही आ रहा है। अरे साईं तो लो चार बजे ठीक में पहुंच गया, तो इनके साथ डील करनी है, पैसे तो लेके आए, चलो बढ़िया। बताओ साईं तुम्हें कौन कौन सी बंदूकें चाहिए? डॉन जोसेफ तुम्हें सारी के सारी बंदूकें लाके दे सकता है दुनिया की। अरे डॉन भाई इनको यार छोटी मोटी बंदूकें नहीं चाहिए, इनको सीधा मिसाइल वाली बंदूकें चाहिए, वो आपके पास है क्या? अरे हाँ साईं मेरे पास सब कुछ है, मेरे जो फंटर है इनको बोलो गाड़ी में ही रखी होगी, निकालो सैंपल अभी दिखाता हूँ। हाँ हाँ भाई डॉन यार दिखाओ। अरे यार गाइस यहाँ पे देख सकते इतने सारे तो गुंडे भी लेके आए और साथ ही तो इतने दो बड़े बड़े ट्रक भी लेके आए, अकेले नहीं आता ये डॉन। और इसकी सोने की गाड़ी तो बहुत ही ज्यादा प्यारी लग रही है, लेकिन यार ये पुलिस के बच्चे कहाँ रह गए? अबे जल्दी आके इसको घेरो यार, मेरे से और नहीं हो रहा है नाटक। भाई कब आएंगे पुलिस वाले? अरे डॉन भाई यार कहाँ रखे वो सैंपल, जल्दी दिखाओ ना। अरे साईं वहां पीछे ही तो रखे हैं, मेरे ये फंटर को बोल दो ना निकाल देंगे ये। अब जो निकालेंगे हम पुलिस वाले निकालेंगे, क्योंकि डॉन जोसेफ तुम्हें हम पुलिस वालों ने चारों तरफ से घेर लिया है, तो चुपचाप सरेंडर हो जाओ, समझे? अरे साईं पुलिस वाले मेरे को कभी नहीं पकड़ सकते। अरे ये क्या साईं, अरे धोखा, मेरे साथ धोखा। साईं फ्रैंकलिन तुमने ये ठीक नहीं किया, डॉन जोसेफ के साथ धोखा किया तुमने, मुझे पकड़वा दिया, इतने सारे पुलिस से घिरवा दिया। फ्रैंकलिन तुमसे मैं बदला तो जरूर लूंगा, डॉन जोसेफ तुमसे बदला जरूर लेगा। अरे डॉन जोसेफ अब तो तुम बदला जेल में ले पाओगे, क्योंकि तुम तो अब बंदी बन गए, अब तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। और गाइस जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे डॉन जोसेफ को पकड़ लिया चारों तरफ से पुलिस वालों ने। भाई साहब मैंने इसको अच्छा फंसा दिया, लेकिन यहाँ पे एक बड़ी मुसीबत हो गई, ये डॉन जोसेफ अब मुझसे बदला लेगा ऐसा ये बोल रहा है, तो भाई साहब अब मेरे को बच के रहना पड़ेगा। पता नहीं है कितना खतरनाक बंदा है, अगर ये जेल से बाहर आएगा तो भाई साहब सबसे पहले मेरे को ही पीटेगा, लेकिन कोई बात नहीं, उसको तो बाद में देखेंगे। फिलहाल अपने दोस्तों को यार जेल से निकालते हैं, क्योंकि हमने तो अपना काम कर दिया, डॉन जोसेफ को पकड़वा दिया इसकी पूरी की पूरी टीम के साथ। चलो यार पुलिस वाले भाई साहब अब फटाफट मेरे दोस्तों को छोड़ दो। हाँ हाँ फ्रैंकलिन अभी तुम्हारे दोस्तों को छोड़ते हैं, जाओ पुलिस स्टेशन, मैं यहाँ से एक फोन कर देता हूँ, तुम्हारे दोस्त आजाद हो जाएंगे। ठीक है भाई साहब पुलिस वाले, जाता हूँ। और देख सकते हैं गाइस यहाँ पे नेक्स्ट सुबह ही मेरे दोस्तों को छोड़ दिया यहाँ पे पुलिस वालों ने, क्योंकि भाई साहब मैंने पुलिस वालों का काम कर दिया। और देख सकते हैं थॉर वैनम और जिम्मी को छोड़ दिया। अरे हाँ हाँ फ्रैंकलिन छोड़ ही देंगे ना, तुमने पुलिस की इतनी मदद जो की है, तुमने बहुत बढ़िया काम किया है। इसी बात पे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो दोस्तों, क्योंकि फ्रैंकलिन बहुत ही ज्यादा नेक बंदा है। और कमेंट में जाके फ्रैंकलिन ओपी भी जरूर लिखना। हाँ हाँ गाइस फटाफट लिख देना और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ShivGam gaming को जरूर सब्सक्राइब करना नीचे लाल वाला बटन दबा के। और भाई साहब उस डॉन से हम लोग कैसे निपटते वो अगर आपको देखना है तो कमेंट में पार्ट टू जरूर लिखना। और यहाँ पे देख सकते हैं मेरे दोस्त लोग जेल से छूट गए, कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है। अरे डस लूंगा, thank you कलवे यार हमें बाहर निकालने के लिए, तू तो बड़ा नेक निकला। आज के बाद कभी चॉकलेट चोरी नहीं करूंगा, ना ही कोई गेम वगैरह। हाँ बढ़िया वैनम यार, तेरे लिए यही सही रहेगा। ओए बल्ले बल्ले, ओए तूने तो कलवे सचमुच का सबको तोड़ फोड़ दिया, ओए तूने तो बहुत बढ़िया काम किया, मजा ही आ गया, थॉर को तूने बचा लिया। ओए भाई साहब तुम लोग मेरे दोस्त हो तभी तुम लोग को बचाया हो, ठीक है ना। चलो गाइस यार आज के वीडियो के लिए इतना ही। चलो गाइस आज के वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।